Hello dear students, hello बच्चों, welcome to ATP star Kota. कैसे हैं आप सब? होपिंग दैट आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो बच्चों six of April shift one shift two का एग्जाम हो चुका है और केमिस्ट्री के पेपर में अगर हम बात करें तो काफी सारे क्वेश्चन जो है मेमोरी बेस्ड आए हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन पर्टिकुलरली इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आए हैं और इसमें कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स भी इनफैक्ट आए हैं जो प्राइमरीली jee advanced में पूछे जाते थे। तो बहुत बहुत मजा आने वाला है। तो ये जो पर्टिकुलर सवाल है बच्चों, ये आप सभी को जरूर सॉल्व करने चाहिए और इनसे एसोसिएटेड जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो शुरू करें क्या? तो देखो, सबसे पहला सवाल आप सभी को ये दिखाई दे रहा है। अच्छा, आप सभी जानते हो यार ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस हैं, तो हो सकता है इनमें ऑप्शंस में या थोड़ा बहुत वेरिएशन हो, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि ये क्वेश्चंस थे ना, है ना। और कोई भी क्वेरी अगर आपकी है तो कमेंट्स में जरूर बताइएगा, ठीक है। तो देखिए, पहले क्वेश्चन को हम लोग लेने वाले हैं। पहले क्वेश्चन में आप सभी को एक एनर्जी प्रोफाइल या रिएक्शन प्रोफाइल दिया गया है, जिसमें ये एनर्जी कर्व दिया गया है। अब यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया था कि यहाँ पे कितना इंटरमीडिएट्स है, ट्रांजिशन स्टेट कितना है, एक्सोथर्मिक है या एंडोथर्मिक है। तो देखो, यहां तक कॉन्सेप्ट तो बहुत नॉर्मल है। एक्सोथर्मिक एंडोथर्मिक के लिए हमें सिंपली इनिशियल एनर्जी लेवल जो होता है और जो फाइनल एनर्जी लेवल होता है ये देखना होता है। अब यहां पे अगर फाइनल एनर्जी लेवल डिक्रीज हुआ है, इसका मतलब एनर्जी हमने रिलीज की है, तो एनर्जी रिलीज हुआ है तब जाके ही तो फाइनल एनर्जी कम है, राइट। तो यहां पे अगर एनर्जी रिलीज हुई तो प्रोसेस क्या हुआ, एक्सोथर्मिक हुआ, ना कि एंडोथर्मिक। तो आर तो यहां पे हो ही नहीं सकता, आर यहां पे नहीं हो सकता, तो गेम यहीं पे ओवर हो गया भैया। बचा कौन सा ऑप्शन, पहला ऑप्शन बच गया। तो अगर ऑप्शन से भी डायरेक्टली कई बार हो जाता है, नहीं बाकी चीजें देखने की रिक्वायरमेंट ही नहीं पड़ेगी। लेकिन हाँ, अगर हम बात करें यहाँ पे ट्रांजिशन स्टेट और इंटरमीडिएट कौन सा होता है, तो ये जो पहाड़ आप सभी को दिखाई दे रहे हैं, इन पहाड़ की जो चोटी होती है बच्चों, ये होता है ट्रांजिशन स्टेट वन, ये वाला पहाड़ की चोटी है ट्रांजिशन स्टेट टू, और ये है हमारा ट्रांजिशन स्टेट थ्री। तो ये है तीन ट्रांजिशन स्टेट्स। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं नंबर ऑफ इंटरमीडिएट्स, यहाँ पे दो हैं बच्चों। कौन कौन से इंटरमीडिएट्स हैं, यहाँ पे भी इंटरमीडिएट बनता है और ये भी बीच में इंटरमीडिएट है। इनिशियली हमारे पास रिएक्टेंट होता है और यहाँ प्रोडक्ट होता है, और ये जो बीच में वैलीज आती है ना, ये वैलीज हमारी इंटरमीडिएट्स होती है, जो short lived highly reactive species होती है। चलिए अब हम चलने वाले हैं अगले इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पे। ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है बहुत ही प्यारे कॉन्सेप्ट पे है, जिसमें H प्लस पहले कहां आएगा और यहाँ पे हीट भी ऑब्वियसली गिवन होना चाहिए। तो H प्लस हीट में H प्लस एल्कीन पे भी रिएक्शन कर सकता है या OH पे भी रिएक्शन कर सकता है, और उसके बाद किस तरीके से प्रोडक्ट बनेगा ये हमको देखना है। इसका प्रॉपर जो कंसेप्चुअल मेथड है वो मैं आपको सिखाने वाला हूं। बच्चों आगे बढ़ने से पहले, इसका सोल्यूशन देखने से पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आप सभी को देना चाहता हूं। जैसे कि यहां पे मेंशन भी किया हुआ है बच्चों, आप सभी के लिए jee advanced 2023 का बहुत ही सुनहरा मौका है। हमारे पास सिग्निफिकेंट समय बचा हुआ है और वो बच्चा जिसकी तैयारी अभी एडवांस्ड की एवरेज है या बिलो एवरेज है, वो भी इस बचे हुए समय में एक डिसेंट रैंक ला सकता है, क्योंकि jee advanced में सेलेक्टिव सिलेबस को भी अगर अच्छे से किया जाए तो yes we can crack IIT JEE. बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो एक्चुअली पहले उनकी परसेंटाइल कम थी, लेकिन jee advanced में वो डिसेंट रैंक लेकर आए हैं। तो बच्चों आप सभी के लिए हम लेकर आ रहे हैं one stop solution, that is RCC. JEE advanced का इंडिया का best crash course, rapid crash course. हर साल ये जो एडवांस का क्रैश कोर्स है, मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, ये इंडिया का पहला ऑनलाइन क्रैश कोर्स था jee advanced के लिए। ओवरऑल पूरे इंडिया में पहला jee advanced का क्रैश कोर्स कोई लेकर आया था तो ATP star लेकर आया था। तो आप समझ रहे हो कितना सोच समझ के साल दर साल ये स्टूडेंट्स में इतना पॉपुलर क्यों है, because it was the first one, right. And now अभी धीरे धीरे इवॉल्व होके हमने इसको इतना अच्छा बना दिया है कि अगर इसको आप सिंसियरली फॉलो करते हैं तो आप सभी की परफॉर्मेंस बहुत इंप्रूव हो सकती है। तो बच्चों 11th अप्रैल को ATP star kota चैनल पे सारा इंफॉर्मेशन आ जाएगा आरसीसी से रिलेटेड, जो ऑनलाइन बैच है। और जो स्टूडेंट्स आरसीसी में ऑफलाइन पढ़ना चाहते हैं वो हमारे कोटा कैंपस में राजीव गांधी नगर में 20 तारीख से क्लासेस आपकी चालू होंगी, तो आके पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। और मैं भी आपको ऑब्वियसली पढ़ाने वाला हूं, प्लस गाइड भी करने वाला हूं, है ना। तो बच्चों इस सवाल की अगर हम बात करें तो सबसे पहले H प्लस जो है वो यहां पे OH को प्रोटोनेट करेगा और H2O यहां से निकल जाएगा। H2O के निकलने के बाद अब यहां पे क्या हो रहा है, अब ध्यान दीजिए। अब यहां पे H2O के निकलने के बाद यहां पे हमारे पास आएगा प्लस चार्ज, ठीक है। अब प्लस आने के बाद आप सभी जानते हैं कि केटायन को रीअरेंजमेंट बड़ा पसंद है, तो यहां पे वन टू मिथाइल शिफ्ट होगा बच्चों। तो ये मिथाइल शिफ्ट होने के बाद जब मिथाइल यहां जाएगा तो केटायन यहां बनेगा विच इज मोर स्टेबल, तो केटायन पहले से स्टेबल बन जाएगा, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि यहां पे ये एल्कीन तो ऐसे का ऐसा है और यहां पे हमारे पास कुछ ऐसा है और यहां पे हमारे पास प्लस है और कुछ ऐसा, ठीक है। अब ये होने के बाद क्या होगा, ये जो पाई बॉन्ड आपको दिखाई दे रहा है ये एज ए न्यूक्लियोफाइल यहां अटैक करेगा, जिससे यहां पे इनके बीच में ये पाई बॉन्ड जो है ये सिग्मा बॉन्ड में कन्वर्ट होगा और यहां पे क्या बन जाएगी, रिंग बन जाएगी। अब रिंग का साइज क्या बनेगा, तो आप देख सकते हैं रिंग का साइज 1 2 3 4 5 6, आप सभी को मिलने वाली एक बहुत ही ब्यूटीफुल 6 मेंबर्ड रिंग। तो हमने बना दिया 6 मेंबर्ड रिंग और यहाँ पे हमारे पास दो मिथाइल है, यहाँ पे कुछ ऐसा है और ये पाई बॉन्ड हमारा ब्रेक हो गया था बच्चों, पाई बॉन्ड यहाँ पे ब्रेक हो गया था अगर हम अब इसमें बात करें तो पाई बॉन्ड ब्रेक हो गया तो यहाँ पे क्या आएगा, प्लस चार्ज आएगा और यहाँ पे दो मिथाइल है। अब हाई टेम्परेचर में क्या होगा, अभी भी एलिमिनेशन होगा, तो एलिमिनेशन होके यहाँ से हाइड्रोजन निकलेगा, इवन मैकेनिज्म जो होता है जिसमें पाई बॉन्ड वापस यही बन जाएगा, बिकॉज इसमें अल्फा हाइड्रोजन मैक्सिमम है तो सिटजेफ एलिमिनेशन होगा। तो बच्चों ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है ये काफी इंटरेस्टिंग है और यहाँ पे याद रखिए कि मान लीजिए हमारे पास पाई बॉन्ड है और यहाँ पे ओ सी एस थ्री है और अगर हम एच बी आर का एडिशन करते हैं तो ऐसे केस में सबसे पहले आप सभी बताइएगा, ठीक है, कमेंट सेक्शन में सभी बताइएगा कि इसमें प्रोटोनेशन किसका होगा, ऑक्सीजन का होगा या पाई बॉन्ड का होगा, ठीक है। तो आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो ये आपको सोचना है। अच्छा मैं बता देता हूं वैसे, चलो नहीं तो फिर बाद में कंफ्यूजन हो जाएगी। यहां पे पाई बॉन्ड का होता है लेकिन यहां तो OH का हुआ था, तो ऐसा क्यों हुआ ये कमेंट सेक्शन में आप सभी को बताना है, ठीक है। थिंक अबाउट दैट, क्योंकि कंसेप्चुअल डेप्थ आप सभी की जरूर होनी चाहिए। अगला कॉन्सेप्ट जो है ये तो in fact concept JEE advance में भी नहीं आता, मतलब टफ नहीं है बट स्टिल यहां पे बेसिकली वन फोर एडिशन की बात हो रही है। यहां पे हमारे पास इन ऑन है, यानी यहां पे conjugated alpha beta unsaturated ketone दिया हुआ है। अब यहां पे मिथाइल भी दिया हुआ है और यहां पे कॉपर कैटलिस्ट लिया हुआ है, यानी क्यूप्रस आयोडाइड लिया हुआ है, साथ में ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है। अब जब ऐसा होता है बच्चों तो यहाँ पे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जो है अगेन वो एज अ न्यूक्लियोफाइल काम करेगा। यहाँ पे ऑप्शन देख के भी काफी कुछ समझ में आ जाता है कि यहाँ पे हमें क्या करना है। देखो एक पॉसिबिलिटी थी Grignard reagent as a nucleophile सीधा यहाँ अटैक करे, पर जैसे कि आप ऑप्शंस में देख सकते हैं यहाँ कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है जहां पे इस पॉइंट पे अटैक किया हुआ है। तो अगर वैसा ऑप्शन आता तो कंफ्यूजिंग, कंफ्यूजन बढ़ जाती, पर वो नहीं है। तो यहां पे क्या होता है, देयर इज अ कंसेप्ट जिसके बेसिस पे इसका जब हाइब्रिड आप बनाओगे तो यहां अटैक करने के चांसेस ज्यादा हो जाएंगे। यहां पे कंसेप्ट होता है जिसको बोलते हैं hard soft acid base concept, उसके बेसिस पे ही डिफाइन किया जाता है कि अटैक यहां होगा या यहां होगा, ठीक है। जहां डेल प्लस ज्यादा होगा वहां पे नॉर्मली वो स्पीसी ज्यादा अटैक करती है जहां नेगेटिव चार्ज डेंसिटी भी ज्यादा होगी। तो यहां पे कॉपर की प्रेजेंस में इसका रिएक्टिविटी थोड़ा सा लेस हो जाता है, यानी डेल, डेल माइनस की वैल्यू कम हो जाती है, तो अटैक भी यही होता है। इसके हाइब्रिड को अगर आप बनाओगे तो बच्चों इसके हाइब्रिड के अंदर पार्शियल पाई बॉन्ड आएगा, इस पूरे रीजन में पार्शियल पाई बॉन्ड आएगा, यहां डेल प्लस होगा, यहां डेल माइनस होगा, यहां पे भी डेल प्लस होगा। तो अटैक दो जगह हो सकता है, यहां पे भी हो सकता है, यहां पे भी हो सकता है। डेल प्लस यहां ऑब्वियसली ज्यादा है, ओ के बगल में डेल प्लस की वैल्यू ज्यादा होती है ना, तो लेकिन ये यहां पे अटैक करेगा। अब यहां पे जब अटैक करेगा, इलेक्ट्रॉन देगा, तो ये जो पाई बॉन्ड है शिफ्ट होके यहां चला जाएगा, और यहां बॉन्ड अगर बना तो ये वाला बॉन्ड टूट जाएगा। Now as you can see बच्चों कि यहां पे हमारे पास दो मिथाइल है, यहां पाई बॉन्ड है, यहां ओ पे नेगेटिव चार्ज है, और अब हमारे पास प्रोपाइल आयोडाइड है, तो भाई ये O माइनस यहाँ पे आई पे इस पे SN2 मैकेनिज्म करेगा और आई को रिमूव कर देगा। तो इस बेसिस पे हमारा ये क्वेश्चन जो है आप सभी को दिखाई दे रहा है। इस तरीके से सवाल हमारा डन हो जाएगा and you will get this particular answer. ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन देख के भी इसके बारे में सोचा जा सकता था कि कहाँ पे अटैक होगा। बाकी रियल ऑप्शन कैसे आए थे ये आप बता सकते हो। ठीक है, यस डियर स्टूडेंट्स, अब अगला सवाल, अगला सवाल जो है ना, इसका बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रिक मैं आपको बताऊँगा जिससे वो सवाल वैसे ही हो जाएगा, ज्यादा कुछ सोचने का तामझाम का जरूरत ही नहीं है। इस सवाल में सबसे पहले जो P दिया हुआ है बच्चों, इसका मैं बड़ा इंटरेस्टिंग ट्रिक आपको बताने वाला हूँ। ये P जो है बच्चों, ये है C fourteen H thirteen O N, ठीक है। अब यहाँ पे P जो है इसका हाइड्रोलिसिस कर दिया है, इसका हाइड्रोलिसिस कर दिया है, ठीक है। हाइड्रोलिसिस करके Q एंड R बन गया और Q और R के बारे में बता रखा है कि भाई Q यहाँ पे NaHCO3 के साथ एफरवेसेंस दे रहा है, यानी CO2 गैस इवॉल्व कर रहा है, और R जो है वो हिंसबर्ग रिएजेंट के साथ रिएक्शन कर रहा है, यानी वो एक तरह का अमाइन है, ठीक है। तो इससे दिख रहा है कि एक तरफ अमाइन है और NaHCO3 के साथ नॉर्मली जो एफरवेसेंस देता है वो कार्बोक्सिलिक एसिड है। अब एक बेसिक ट्रिक से ये सवाल हो जाएगा, बस ऑप्शन के सारा गनीमत है, ऑप्शन से डायरेक्टली हो जाएगा। ये हमारा नेचुरली एक अमाइड होगा, क्योंकि अमाइड को हाइड्रोलिसिस करते हैं तभी तो हमारे पास एसिड और अमाइन बनेगा। अब इसमें नंबर ऑफ कार्बन में कोई भी वेरिएशन नहीं आएगा, यानी यहाँ अगर 14 कार्बन है तो यहाँ भी 14 होने चाहिए। इसीलिए कीन ऑब्जर्वेशन होना चाहिए कि आप अगर चेक करोगे यहाँ पे बच्चों, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारे पास 7 कार्बन है फर्स्ट ऑप्शन में और यहाँ पे हमारे पास 6 कार्बन है, तो टोटल कितना हुआ, 13 कार्बन हुआ। तो पहला ऑप्शन हो ही नहीं सकता। अगले ऑप्शन में अगर देखते हो तो यहाँ पे 7 कार्बन हमारे पास है और यहाँ पे भी हमारे पास 7 है, तो यहाँ 14 है, तो ये हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। इसके बाद देखोगे तो यहाँ पे 4 5 6, 6 है और इधर हमारे पास 7 है, तो टोटल 13 हुए। यहाँ पे देखोगे तो 4 5 6 और यहाँ पे हमारे पास 7, ठीक है, टोटल कितने में 13, तो यानी 14 कार्बन ओनली एंड ओनली कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं भाई, सेकंड ऑप्शन में आ रहे हैं, ठीक है। तो ये सवाल वैसे दिखने में थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो सकता है कि भाई पता नहीं कैसे करेंगे, पर इसी सवाल को इंटेलिजेंट मेथड से करें अगर हम, तो it becomes very very easy. Okay बच्चों, आपका पेपर कैसे गया, आपको सवाल कैसे लगे, केमिस्ट्री का पेपर आपको कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर आप मुझसे कोई वीडियो चाहते हैं पर्टिकुलरली केमिस्ट्री रिलेटेड या एडवांस्ड रिलेटेड, अच्छा आप सभी के लिए ना, अ, मैंने ATP star kota चैनल पे, अ, एडवांस्ड का स्ट्रैटेजी भी बनाया है, तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा बच्चों, क्योंकि जो बचा हुआ समय है उसको हमें सही से यूज करना है। और जिनका भी एग्जाम हो चुका है वो एडवांस्ड की तैयारी जल्द ही शुरू करें फुल जोश में। ओके बच्चों, so that is it for this session. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Bye bye, take care and keep preparing well. Love you all.